दोस्तों, मेरे बॉस ने मुझे बोला है, ये जो डेटा है इसको हिंदी में करके लेके आओ दो मिनट में। तो अब मैं इस डेटा को हिंदी में कैसे करूंगा? अगर मैं इसे यूनिकोड फॉन्ट में टाइप करने बैठूं तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। यहाँ पे डेटा बहुत सारा हो सकता है हमारे पास। तो अगर आपके पास भी कुछ इस तरह का डेटा आ जाता है, उसे आपको हिंदी में करना हो या फिर किसी भी लैंग्वेज में करना हो, तो हम उसे कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एक्सेल में कोई डेटा आपको हिंदी में करना हो या फिर किसी भी लैंग्वेज में करना हो तो उसे हम तुरंत कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए, हमको क्या करना है, इसे हिंदी में करने के लिए हमको सिंपल जाना पड़ेगा गूगल में। मैं यहाँ पे गूगल ओपन कर लेता हूँ, गूगल क्रोम मैंने ओपन कर लिया है और यहाँ पे गूगल ऐप्स में जाऊँगा मैं। यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ google sheets. यहाँ पे दिया गया है सीट्स का ऑप्शन, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने google sheets ओपन हो जाएगी। यहाँ से हम ब्लैंक स्प्रेडशीट ले लेते हैं, क्लिक करूँगा मैं इसके ऊपर और अब यहाँ पे मैं इसका जो साइज़ है थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, यहाँ पे 150 ले लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद ये जो डेटा है ना, इसको मैं कॉपी करूँगा पूरे को। यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। मेरे पास 30 रिकॉर्ड है टोटल, तो यहाँ पे 30 नेम है मेरे पास। इन सभी को मैं करूँगा हिंदी में कन्वर्ट। तो कंट्रोल सी करूँगा, इसको कॉपी कर लेता हूँ। इन सभी को मैं कॉपी कर लूँगा कंट्रोल सी से। कॉपी करने के बाद मैं आता हूँ google sheets में और यहाँ पे मैं कर्सर को रखूँगा, कंट्रोल वी प्रेस करूँगा तो सभी नेम्स यहाँ पे पेस्ट हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हम इनको थोड़ा सा विथ बढ़ा लेते हैं कॉलम की। अब यहाँ पे मैं इनको करूँगा हिंदी में। तो हिंदी में करने के लिए मैं एक फॉर्मूला यूज करूँगा। यहाँ पे यहाँ पे मैं कर्सर को रखूँगा। तो ये है गूगल शीट। जैसे हम एक्सेल में फॉर्मूलाज को यूज करते हैं उसी तरह से हम यहाँ पर भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इक्वल लगाऊंगा और यहाँ पे मैं टाइप करूँगा गूगल ट्रांसलेट। गूगल ट्रांसलेट नीचे यहाँ पे आ चुका है, टैब प्रेस कर दूंगा मैं। अब यहाँ पे हमें इसका फर्स्ट आर्ग्यूमेंट है टेक्स्ट। टेक्स्ट हमारे पास क्या है, टेक्स्ट है ये। मैं इसे सेलेक्ट कर लूँगा, कॉमा लगा देता हूँ। कॉमा लगाने के बाद ये पूछ रहा है सोर्स लैंग्वेज। हमारी जो सोर्स लैंग्वेज यानी कौन सी लैंग्वेज है, हमारी लैंग्वेज है यहाँ पे अभी इंग्लिश। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डबल कोट्स के अंदर इंग्लिश टाइप करेंगे, यानी इंग्लिश का कोड टाइप करेंगे। डबल कोट्स के अंदर ई एन टाइप करूंगा मैं। यहाँ पे स्मॉल कैपिटल कैसे भी टाइप कर सकते हैं। तो मैंने ई एन टाइप किया, ये इंग्लिश लैंग्वेज का कोड है इस फंक्शन के अंदर। तो मैं कुछ इस तरह से ई एन टाइप करूंगा डबल कोट्स के अंदर और कॉमा लगा देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट है टारगेट लैंग्वेज। आप किस लैंग्वेज में इसको ट्रांसलेट करना चाहते हो, तो मैं हिंदी में इसको ट्रांसलेट करना चाहता हूँ। तो मैं डबल कोट्स के अंदर हिंदी का जो कोड है वो टाइप करूंगा। डबल कोट्स के अंदर एच आई टाइप करूंगा, डबल कोट्स इस तरह से बंद कर दूंगा। बस ये हमारा छोटा सा फॉर्मूला है और मैं यहाँ से ब्रैकेट क्लोज कर देता हूँ। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद सिंपल मैं इंटर प्रेस करूंगा तो ये थोड़ी सी लोडिंग लेगा। यहाँ पे लोडिंग लेने के बाद हमारा जो अंग्रेजी में नेम था वो अब हिंदी में ईजिली हो चुका है। अब सिंपल जैसे हम एक्सेल में ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं उसी तरह से यहाँ से हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक कर देता हूँ कॉर्नर पे, तो सभी जो नेम है वो एक सेकंड में हिंदी में हो चुके हैं दोस्तों, देख सकते हो आप, सारे नेम्स यहाँ पे हिंदी में हो चुके हैं। अब हमें सिंपल करना क्या है, इन सभी को हमें कॉपी कर लेना है। तो मैं इनको सेलेक्ट करूंगा कुछ इस तरह से, यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ कंट्रोल सी। कंट्रोल सी करने के बाद मैं आ जाता हूँ एक्सेल में। एक्सेल में आने के बाद यहाँ पे कर्सर को रखूँगा। तो अब यहाँ पे मैं कंट्रोल वी करता हूँ, यानी पेस्ट करता हूँ नॉर्मली, तो हमारी जो रो है उनकी हाइट है वो कम ज़्यादा हो सकती है। तो ऐसे में हमें कंट्रोल अल्ट और वी प्रेस करना है और यहाँ से यूनिकोड टेक्स्ट में सेलेक्ट करूँगा और ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये कुछ इस तरह से हमारे जो नेम थे वो मैंने एक मिनट में यहाँ पे इंग्लिश से हिंदी में कर लिए हैं दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों हम ये सभी नेम्स को हिंदी में इजीली कर सकते हैं। तो ये आपको समझ में आया होगा कैसे हमें सभी जो नेम्स हैं या फिर कोई भी आपका इस तरह का डेटा है उसको आपको हिंदी में करना है तो आप इजीली कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं इसको माइनस कर देता हूँ। माइनस करने के बाद सिंपल मैं करूँगा क्या, यहाँ पे इसको मैं प्रिंट कर सकता हूँ। कंट्रोल एफ टू, ये देख सकते हो हमारी जो नेम्स हैं वो सभी हिंदी में आ चुके हैं। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों हम ये हिंदी में कर सकते हैं दोस्तों इनको आसानी से। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, आपको इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट इस चैनल पर मिलता रहेगा। हम मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।